आचार सहीता लागू हो जाने के बाद क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं? ध्यान रखे, आचार सहीता लागू हो जाने के बाद आम जनता का जीवन वैसा ही चलता रहता है नेता और मंत्री ना किसी नए कार्यक्रम का उधगाटन कर सकते हैं ना कोई नई योजना लागू कर सकते हैं ना ही चुनाओ प्रचार के लिए सरकारी मशिनरी का उपयोग कर सकते हैं ना ही अपने election campaign के लिए ये सरकारी गाड़ी वाहनों का उपयोग कर सकते हैं और ना ही कोई मंत्री या नेता किसी अधिकारी को आदेश दे सकता है आचार सहीता से जूड़ी ऐसी ही मज़िदार बातों को जानने के लिए यूट्यूब पर आईए जहां आमने बहुत डिटेल लेक्चर अपलोड कर रखा है आचार सहीता यानि कोड़ और कन्रट के बारे में